हेलो दोस्तों, welcome to School Nation, my name is Aman. दोस्तों बहुत ही स्वागत है आपका स्कूल Nation के इस यूट्यूब चैनल पे। आज हम लोग आपको अकाउंटेंसी के फर्स्ट चैप्टर Partnership के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं, जिस चैप्टर का नाम है दोस्तों अकाउंटिंग फॉर Partnership फंडामेंटल। दोस्तों हम लोग Partnership के फंडामेंटल टॉपिक्स को डिस्कस करेंगे, ठीक है। दोस्तों मैं आपको इस चैनल की खासियत बता देता हूं कि इस चैनल के ऊपर आपको अकाउंटेंसी के जितने भी क्वेश्चंस आपके होंगे, चाहे वो dk goel हो, चाहे वो ts grewal हो, चाहे वो एस सी शर्मा हो, इन सारी किताबों के इलस्ट्रेशन प्लस प्रैक्टिकल एक एक क्वेश्चन को प्रैक्टिस करवाया जाएगा हर एक चैप्टर के, ठीक है, जिससे आपको क्वेश्चंस को करने में आसानी होगी एंड आपको डाउट भी नहीं होगा, ठीक है। तो दोस्तों आज का जो चैप्टर है अकाउंटिंग फॉर फंडामेंटल Partnership का, दोस्तों इसको हमने किया गया है, आपके ये चीजों को आसान किया है। दोस्तों class 12th में बच्चों को एक बहुत बड़ी दिक्कत आती है कि वो लोग आगे पढ़ते जाते हैं, पीछे का भूल जाते हैं, तो उसको ना भूलें उसके लिए हम लोगों ने एक माइंड मैपिंग की है, एक तरीका निकाला है। वो तरीका क्या है कि हम लोगों ने आपके फर्स्ट चैप्टर को टॉपिक वाइज में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया है, ठीक है ना। जितने भी आपके टॉपिक्स यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि जितने भी आपके टॉपिक्स हैं उसको यहाँ पे हम लोगों ने डिस्ट्रीब्यूट किया। ये आपका फर्स्ट चैप्टर है और ये आपके फर्स्ट चैप्टर के सारे टॉपिक्स के नाम है जो कि आपको पढ़ना है। अब दोस्तों इससे फायदा ये होगा ना, फायदा ये होगा आपको कि आप किसी भी टॉपिक को भूल नहीं पाओगे। अगर भूलोगे, जैसे ही इस इंडेक्स को देखोगे आपको वो टॉपिक याद आ जाएगा कि हाँ इसके अंदर क्या करना है, रिवीजन करना है, जाके डायरेक्ट रिवीजन भी कर सकते हो, ठीक है। ये है बेनिफिट इस कंटेंट का और इस नोट्स का, ठीक है। तो बिना टाइम को वेस्ट किए अपने टॉपिक की तरफ हम लोग आते हैं। अपना जो पहला टॉपिक है meaning of partnership and its feature, ठीक है ना। Partnership का मीनिंग क्या है, ठीक है, उसके फीचर्स क्या क्या है, मतलब उसके Characteristics क्या क्या है। एंड दोस्तों rights and duties of partner, partner के क्या क्या राइट्स हैं, क्या क्या ड्यूटीज हैं। दोस्तों Partnership चैप्टर को पढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि जो बिजनेस के टाइप्स होते हैं वो पांच टाइप्स के होते हैं। सबसे पहले आपका होता है सोल प्रोप्राइटर, जिसके अंदर बस एक ही बिजनेसमैन होता है। फिर आपका आता है हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली, ठीक है। फिर आपका आता है Partnership, उसके बाद आता है आपका कोऑपरेटिव सोसाइटी, फिर आता है ज्वाइंट स्टॉक कंपनी जो कि प्राइवेट और पब्लिक कंपनी होती है। दोस्तों बहुत सारे टाइप्स की कंपनी होती है, ये पांच इंपॉर्टेंट टाइप्स होते हैं, ठीक है, जिसमें सोल प्रोप्राइटर की अकाउंटिंग कैसे की जाती है, जो कि आपने क्लास इलेवेंथ में बहुत अच्छे से पढ़ा है। आप लोग class 12th में अगर आए हो तो क्लास 11 के अंदर जो भी आपने अकाउंटिंग पढ़ी है वो सोल प्रोप्राइटरशिप की होती है, ठीक है। अब दोस्तों आता है अपना Partnership, नेक्स्ट टॉपिक। तो Partnership बिजनेस क्या होता है, पार्टनर लोग अपने बिजनेस की अकाउंटिंग, अपने खातों को कैसे बनाते हैं, ये आपको पूरा class 12 के अंदर पढ़ना होगा और कंपनी के बारे में भी पढ़ना होगा, ठीक है। तो आपको ये तो समझ में आ गया कि Partnership बिजनेस के बारे में पढ़ना है, Partnership बिजनेस होता क्या है, उसके फीचर्स क्या-क्या होते हैं, उसमें अकाउंटिंग कैसे की जाती है, खातों को मेंटेन कैसे करते हैं, ये सब कुछ आपको यहाँ पे पढ़ना है, ठीक है। तो टॉपिक पे आते हैं। अपना पहला टॉपिक क्या है दोस्तों, इसमें आपको बहुत बेनिफिट मिलेगा।
टॉपिक्स के अंदर, ठीक है। ये आपका पहला टॉपिक यहाँ पे आ गया। टॉपिक को यहाँ पे देखिए, meaning of partnership and its feature, rights and duties of partner, ये है अपना पहला टॉपिक, ये अपना फर्स्ट लेक्चर है Partnership का, ठीक है। अब दोस्तों Partnership बिजनेस होता क्या है और ये आया क्यों, ठीक है, ये भी जानेंगे। तो दोस्तों जब सोल प्रोप्राइटर बिजनेस था, जहां पे बिजनेसमैन बस एक ही होता है, एक ही इंसान सारे काम को करता है, पैसा लगाता है, सब कुछ वही करता है। अब दिक्कत ये होती है कि एक इंसान कितना काम करेगा, कितना पैसा लगा देगा, तो उस डीमेरिट को कम करने के लिए नए टाइप के बिजनेस आए जिसको बोलते हैं Partnership एक्ट, ठीक है ना। Partnership बिजनेस आ गया। जो Partnership का कानून पास हुआ था वो Partnership एक्ट 1932 है। 1932 में Partnership का कानून पास किया गया, ठीक है ना। अब दोस्तों 1932 तो भैया बहुत पहले की बात है, 1947 से आजादी से पहले Partnership का बिजनेस बन चुका था। बाद में इसके अंदर बहुत सारे चेंजेस किए गए, वो बात की बात है, ठीक है। अब दोस्तों कानून तो 1932 में आ गया, अब ये होता क्या है तो दोस्तों सोल प्रोप्राइटर में बस एक बिजनेसमैन होता था और Partnership कहता है कि मिनिमम कम से कम दो लोग होने ही चाहिए बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए। तो किसी भी Partnership बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए कम से कम दो लोग तो होने ही चाहिए, मिनिमम दो पार्टनर होने चाहिए, ठीक है। ये आपको कंफर्म हो गया, समझ आ गया, ठीक है। तो दो पार्टनर चाहिए ही चाहिए, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे दो लोग आपस में आएंगे, एक दूसरे को ज्वाइन करेंगे, बिजनेस को स्टार्ट करेंगे, प्रॉफिट कमाएंगे, आपस में एक दूसरे के साथ में क्या करेंगे, शेयर करेंगे। मतलब Partnership एक ऐसा बिजनेस होता है जहां पे दो लोग आपस में आते हैं, साथ में आते हैं, बिजनेस को स्टार्ट करते हैं, पैसा कमाते हैं और आपस में क्या करते हैं, शेयर करते हैं। इसी को बोलते हैं Partnership बिजनेस, ठीक है। तो चलिए हम लोग यहाँ पे प्रॉपर नोट्स के हिसाब से चलते हैं, ठीक है। अब दोस्तों डेफिनेशन, पहले हम लोग डेफिनेशन पढ़ेंगे। ध्यान रखना डेफिनेशन एग्जाम में कभी पूछता नहीं है, ठीक है ना, और एग्जाम में हमेशा आपको मीनिंग लिखनी होती है, ठीक है। डेफिनेशन का कभी भी प्रॉपर मीनिंग नहीं निकल पाता है बहुत सारे डेफिनेशंस का, ठीक है ना। इसी एग्जाम के अंदर हमेशा मीनिंग को लिखा जाता है, बट डेफिनेशन क्या है चाहिए हम लोग इसको पढ़ते हैं और डीकोड करते हैं और समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है। तो डेफिनेशन ऑफ Partnership, दोस्तों क्या होता है आपका Partnership का मीनिंग डेफिनेशन। तो सेक्शन 4, जो आपको इस बात को दोस्तों याद रखना है कि जो सेक्शन 4 है उसके अंदर बताया गया है कि Partnership का डेफिनेशन क्या है। एग्जाम में मान लो आपके टीचर वाइवा ये आपसे पूछ दें तो आपको पता होना चाहिए कि दोस्तों किसी भी कानून के अंदर जब किसी चीज को लिखा जाता है ना उसको सेक्शंस में लिखते हैं। जैसे आपने सुना होगा कोर्ट में कि आपको सेक्शन 4, 72, सबसेक्शन 8 के हिसाब से आपको सजा होती है। तो भैया क्योंकि कानून में अगर चीजों को पैराग्राफ में लिखेंगे ना तो दिक्कत होगी समझने में और किसी को कोशिश बताने में। क्या बताओगे भैया इस किताब के 525वें पेज में ये पैराग्राफ पढ़ लो, नहीं। तो किसी भी कानून को जब लिखते हैं ना तो चीजों को सेक्शन में लिखते हैं। तो सेक्शन 4 के अंदर Partnership की डेफिनेशन बताई गई है कि Partnership होता क्या है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं तो of the Indian Partnership Act 1932, ये आपको पता होना चाहिए कि Partnership का एक्ट कब पास हुआ था, 1932 में पास हुआ था, ठीक है, ओके। अब डिफाइन करता है कि Partnership क्या होता है, तो देखते हैं। Partnership is the relation between persons, मतलब Partnership जो है एक टाइप का रिश्ता होता है लोगों के बीच में। पर्संस मतलब लोगों के बीच में एक प्रकार का रिश्ता होता है, रिलेशन होता है।
Who have agreed, जिन्होंने एग्री किया है, जिन्होंने आपस में सहमति जताई है, to share the profit of a business, कि वो लोग आपस में बिजनेस के प्रॉफिट को शेयर करेंगे। ध्यान से समझना, Partnership एक टाइप का रिश्ता होता है लोगों के बीच में, जिन लोगों ने आपस में एग्री किया हुआ है कि वो बिजनेस के प्रॉफिट को बांटेंगे, शेयर करेंगे, ठीक है ना। Carried on by all, business को या तो सब लोग मिलकर चलाएंगे, ठीक है, एनी ऑफ देम कोई भी चाह सकता है, एक्टिंग फॉर ऑल सबके लिए। दोस्तों इसका मतलब होता है जो बिजनेस है या तो कोई सब लोग मिलकर चलाओ, या तो कोई एक चलाओ सबके लिए, या फिर सब लोग मिलकर एक दूसरे के बिजनेस को चला सकते हो। तो यहाँ पे डेफिनेशन का क्या मतलब है कि Partnership एक टाइप का बिजनेस रिश्ता होता है लोगों के बीच में, जिन्होंने एग्री किया है कि बिजनेस के प्रॉफिट, बिजनेस के प्रॉफिट को शेयर करेंगे, एंड बिजनेस को या तो सब लोग चलाएंगे या तो कोई एक सबके लिए चलाएगा, ठीक है। ये हो गया आपका Partnership का डेफिनेशन। तो डेफिनेशन भी ठीक ठाक है, समझ में अपने को आ गया, और सेक्शन 4 के अंदर डेफिनेशन बताई गई है, ठीक है। ओके दोस्तों, अब आते हैं नीचे। अब मीनिंग क्या होती है दोस्तों, एग्जाम में पूछेगा व्हाट इज Partnership, तो क्या लिखोगे, क्या लिखोगे? तो भैया Partnership is a type of business, क्या है, is a type of business in which minimum two partner, कम से कम दो पार्टनर तो होंगे ही होंगे, हु कम टुगेदर, जो कि आपस में साथ में आते हैं, स्टार्ट बिजनेस, बिजनेस को स्टार्ट करते हैं, अर्न्स अ प्रॉफिट, प्रॉफिट कमाते हैं, and share with each other. तो भैया Partnership is a type of business in which minimum two partner come together, start a business, earns a profit and share with each other. इसी को बोलते हैं Partnership बिजनेस। ये है मीनिंग, एग्जाम में आप लिख सकते हो, नंबर कटेगा नहीं। तो देखो यहाँ पे क्या है कि Partnership, Partnership is a type of business in which minimum two partner started a business, earns a profit and share with each other, bearing risk also. भैया साथ में रिस्क भी लेते हैं वो लोग, रिस्क की बात क्यों नहीं करते हैं? देखो भैया बाय बाय प्रॉफिट की बात क्यों होती है, रिस्क की बात क्यों नहीं होती? अगर ये लॉस होगा तो भैया वो भी तो आपस में बांटेंगे, प्रॉफिट होगा तो बांटेंगे, लॉस होगा तो भी बांटेंगे आपस में। अब दिक्कत क्या है ना, लॉस की बात इसीलिए नहीं करते हैं। तो क्या अभी आप, क्या कभी आप बोलोगे अपने दोस्त को कि चलो हम लोग मिल के बिजनेस स्टार्ट करते हैं और आपस में लॉस को बांटते हैं? भैया हमेशा ऑप्टिमिस्टिक बात करोगे ना, हमेशा आशावादी बात करोगे ना, इसीलिए प्रॉफिट बोलते हैं। ये तो अंडरस्टूड है, लॉस होगा तो उसको भी आपस में बांटेंगे, जैसा भी हमने डिसाइड किया होगा, बिजनेसमैन ने जैसा भी डिसाइड किया होगा, ठीक है। तो अभी तक अपने को क्या समझ में आया कि भैया Partnership की जो डेफिनेशन है वो सेक्शन 4 में बताई गई है, ठीक है। उसके बाद Partnership का मीनिंग हमने पढ़ा, ओके। अब दोस्तों हम लोग पढ़ने जा रहे हैं Partnership का फीचर्स, कि क्या होता है Partnership का फीचर्स या फिर Characteristics, ठीक है ना, क्या क्या इसके फीचर्स होते हैं। तो इसका जो पहला फीचर है association of two और मोर पर्सन। कहने का मतलब है कि Partnership बिजनेस अगर बनाना है तो मिनिमम दो पर्सन होने ही चाहिए, अगर दो लोग नहीं है तो बिजनेस नहीं बन पाएगा, समझ लो इस बात को, मिनिमम दो पर्सन चाहिए ही चाहिए, नहीं होंगे तो बिजनेस नहीं बन पाएगा, ठीक है। अब दोस्तों मैक्सिमम पार्टनर कितने होंगे इसको लेके बहुत ज्यादा डाउट आता है हमेशा, तो उसको भी देखते हैं हम लोग यहाँ पे, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे आपका जो ये है एसोसिएशन ऑफ टू और मोर पर्सन, ठीक है। तो यहाँ पे देखते हैं Partnership Act 1932 is silent about the मैक्सिमम नंबर ऑफ पार्टनर, भैया मैक्सिमम नंबर ऑफ पार्टनर कितने होते हैं ये Partnership एक्ट में नहीं बताया गया है। मतलब कि मैक्सिमम पार्टनर कितने होते हैं ये Partnership के कानून में नहीं बताया गया है, ठीक है। हाउएवर, लेकिन इंडियन कंपनीज एक्ट 2013, जो कम-, इंडिया का कंपनीज एक्ट है 2013, limits the number of partner to 50। इनके हिसाब से जो मैक्सिमम पार्टनर होते हैं वो कितने होते हैं, 50 होते हैं। ध्यान रखना, रुको अभी, ठीक है ना। Section 464 read rule 10 of the companies act miscellaneous rule 2014, मतलब कहने का मतलब है कंपनीज एक्ट का 2014 में एक नियम पास किया गया था जिसके तहत एक Partnership बिजनेस के अंदर मैक्सिमम पार्टनर 50 हो सकते हैं। तो अगर आपके एग्जाम में पूछेगा कि भैया मैक्सिमम पार्टनर कितने होते हैं, तो आप कहोगे Partnership एक्ट ने में नहीं बताया गया है कि मैक्सिमम पार्टनर कितने होते हैं। कहां बताया गया है? इंडियन कंपनीज एक्ट 2013 में बताया गया है कि मैक्सिमम पार्टनर 50 होते हैं। Section 464 along rule number 10 of the miscellaneous rule 2014, इसके तहत मैक्सिमम पार्टनर 50 होते हैं। लेकिन अब दिक्कत की बात एक ठो और है, नीचे देखो, ठीक है, तो कहीं कहीं पे आपको ये नंबर 100 भी दिखाई देगा, बट टेंशन मत लेना, मैक्सिमम पार्टनर कितने होते हैं, 50 होते हैं, लेकिन Partnership एक्ट में नहीं बताया गया है। और मिनिमम पार्टनर कितने होंगे दोस्तों, मिनिमम पार्टनर आपके होंगे 2। समझ में आ गया? तो ये था आपका पहला feature, association of two और मोर पर्सन। दो या दो से अधिक लोगों का एक एसोसिएशन होता है Partnership बिजनेस, मैक्सिमम 50 होते हैं। अब आता दोस्तों एग्रीमेंट। भैया बहुत इंपॉर्टेंट बात है ये, इसको समझियो क्या होता है ये। एग्रीमेंट का मतलब होता है भैया पार्टनर जब बिजनेस जब भी स्टार्ट होता है तो पार्टनर्स के बीच में एक एग्रीमेंट होता है। एग्रीमेंट का मतलब होता है कि भैया प्रॉफिट कैसे होगा तो बांटेंगे, लॉस कैसे बांटेंगे, बिजनेस को कैसे करेंगे, मतलब पार्टनर्स के बीच में टर्म्स एंड कंडीशन कि भैया बिजनेस को कैसे चलाना है, टर्म्स एंड कंडीशंस क्या होंगी, इसको डिसाइड किया जाता है, इसी को बोलते हैं एग्रीमेंट, ठीक है ना। तो partnership is the result of agreement. Partnership किस बात का नतीजा है? Partnership बिजनेस तभी बनेगा जब आपका एग्रीमेंट बनेगा। मतलब अगर आपको आपके दोस्त के साथ में बिजनेस करना है तो समझियो आपको पहले एक एग्रीमेंट बनाना पड़ेगा। एग्रीमेंट का मतलब होता है कि टर्म्स एंड कंडीशंस, कि बिजनेस अगर होगा तो कैसे होगा, कौन कितना पैसा लगाएगा, कैसे प्रॉफिट एंड लॉस को बांटेंगे, सब चीजें, हर एक बात को आपको डिसाइड करना पड़ेगा। इसको बोलते हैं एग्रीमेंट। तो Partnership एग्रीमेंट का नतीजा है, एग्रीमेंट बनता है तभी Partnership बिजनेस का जन्म होता है, ठीक है। एंड आपका जो एग्रीमेंट है वो आइदर ओरल फॉर्म में भी हो सकता है और रिटन फॉर्म में भी हो सकता है। अब बहुत सारे बच्चे टेंशन में आ जाएंगे कि सर ओरल फॉर्म में भी हो सकता है, रिटन फॉर्म में भी हो सकता है। भैया ओरल फॉर्म का मतलब होता है कि जो मुंह से बोला गया हो, जो लिखा हुआ ना हो। एंड रिटन फॉर्म का मतलब होता है जो लिखा गया हो कागज में, स्टैम्प पेपर पे स्टैम्प भी लगा हो, ठीक है। तो एग्रीमेंट जो होता है Partnership का कंपलसरी नहीं है, चाहे तो आप ओरल फॉर्म में बना लो, चाहे तो आप रिटन फॉर्म में बना लो। बहुत सारे बच्चे बोलेंगे सर जी हमने अपने दोस्त के साथ में बिजनेस बनाया, कल को वो पलट गया, तो भैया ऐसे कैसे पलटेगा?
आपका दोस्त है, आप उसके जानते होगे उसको, और साथ में विटनेस भी तो होगा। कौन होगा? दो आपके साइड से उनके साइड से विटनेस भी होंगे। आप कहोगे सर विटनेस भी पलट गया, तो भैया आप जब सब पलटू है तो काहे को बिजनेस स्टार्ट किए हो? Partnership बिजनेस का एक खास बात यह भी होती है कि Partnership बिजनेस तभी स्टार्ट होता है जब पार्टनर्स के बीच में ट्रस्ट होता है। ट्रस्ट नहीं होगा बिजनेस स्टार्ट मत करना। लेकिन कानून क्या कहता है? कानून ये कहता है कि जो भी एग्रीमेंट होगा वो या तो ओरल फॉर्म में होगा या तो रिटर्न फॉर्म में होगा। कोई कंपलसरी नहीं है कि ओरल फॉर्म में हो कि रिटर्न फॉर्म में हो। ठीक है, समझ में आ गया? एग्रीमेंट का मतलब terms and conditions between the partner, ठीक है ना, ऑफ अ बिजनेस। ओके, अब दोस्तों आते हैं हम लोग अपने तीसरे पॉइंट पे, existence of business and profit motive. मतलब एक तो बिजनेस होना चाहिए एंड प्रॉफिट मोटिव बिजनेस होना चाहिए। एंड ध्यान है जो भी बिजनेस होगा वो कानूनी बिजनेस होना चाहिए, गैर कानूनी बिजनेस नहीं होना चाहिए, ठीक है ना। बिजनेस जो भी होगा वो क्या होगा, लीगल होगा। अगर कोई भी बिजनेस इलीगल है तो वो बिजनेस नहीं होना चाहिए, कोई भी गैर कानूनी बिजनेस नहीं होना चाहिए। मतलब कि एक बिजनेस हो उसमें प्रॉफिट होता हो, ठीक है, तो ये एक होना चाहिए, ठीक है। अब दोस्तों आपका पॉइंट है शेयरिंग ऑफ प्रॉफिट। जो भी प्रॉफिट कमाएंगे बिजनेस में वो पार्टनर्स आपस में क्या करेंगे, शेयर करेंगे। कैसे शेयर करेंगे? जैसे उन्होंने एग्रीमेंट में डिसाइड किया होगा। अगर इक्वल इक्वल किया होगा तो इक्वल इक्वल शेयर करेंगे, एंड अगर कोई रेशियो डिसाइड किया होगा तो उसमें शेयर करेंगे। बोला कि भैया दस परसेंट हम लेंगे, नब्बे परसेंट तुम लोगे, तो जैसा भी डिसाइड किया गया होगा वैसा वो लोग प्रॉफिट आपस में शेयर करेंगे। साथ में इस बात को ध्यान रखना कि जो लॉस होगा, जो आपका लॉस होगा उसको भी शेयर करेंगे, ठीक है दोस्तों, इतना आपको समझ में आ गया होगा। ओके, अब आते हैं relationship of principal and agent. इसका क्या मतलब होता है? हर पार्टनर अपने ही बिजनेस का प्रिंसिपल भी होता है, अपने ही बिजनेस का एजेंट भी होता है। इसका क्या मतलब होता है? हर पार्टनर अपने बिजनेस का मालिक भी होता है, अपने बिजनेस का नौकर भी होता है। Let us understand with the help of example दोस्तों। तो एग्जांपल की मदद से समझते हैं कि क्या होता है ये। मान लो कि दो पार्टनर हैं, ए पार्टनर और बी पार्टनर, ठीक है। अब दोस्तों जो ए पार्टनर था उसने क्या किया कि ए पार्टनर गया बाहर और उनका कंस्ट्रक्शन का बिजनेस था। ए पार्टनर किसी के पास बाहर गया और बोला भैया कि हम लोग क्या कहते हैं, चलो हम लोग किसी से कांटेक्ट करके आया कि आपका हम घर बना देंगे। ए बी पार्टनर थे, ए बाहर गया, किसी से कांटेक्ट करके आया कि आपका हम घर बना देंगे दस लाख रुपए में, ठीक है। अब आया बी को बताया, देखो बी भैया हमने कॉन्टेक्ट किया है। बी ने बोला अरे बुड़बक, तुमने जो कॉन्टेक्ट किया है ना उसको बनाने में दस से ज्यादा पैसा खर्चा होगा, मतलब कि बारह लाख रुपए खर्च होगा। अब तुमने तो कॉन्ट्रैक्ट दस लाख में किया है, अब तुमको हम लोगों को दो लाख रुपए का नुकसान हो जाएगा। तो वो जो नुकसान होगा ना, वो नुकसान की भरपाई बी को भी करना पड़ेगा, क्योंकि Partnership का बिजनेस है, प्रॉफिट होगा तो बी को भी होता है, लॉस होगा तो बी को भी होगा। मतलब कि एक पार्टनर के किया गया द्वारा कांड दूसरे पार्टनर को भी भुगतना पड़ता है। अगर बी कोई करेगा काम तो ए को भी उसको बाइंड करता है, भुगतना पड़ेगा, तो बी को भी वो काम करना पड़ेगा। मतलब एक पार्टनर का काम दूसरे पार्टनर को बांध देता है कि आपको भी वो काम करना पड़ेगा, ठीक है। The act of one partner bind another partner to do that work, उस काम को करने के लिए बांध देता है। तो वही पढ़ते हैं कि each partner is a agent, her partner अपने बिजनेस का एजेंट होता है as well as principal, main मालिक भी होता है of a firm. And agent because agent तब होता है ही कैन बाइंड, क्योंकि वो अपने काम से bind other partner by his act, दूसरों को बांध देता है। एंड प्रिंसिपल इसे ये होता है क्योंकि वो खुद भी बंधा हुआ है दूसरों के द्वारा किए गए काम से, दूसरे पार्टनर के किए गए एक्ट से, ठीक है। अब दोस्तों ये पॉइंट भी खत्म हो गया। अब आते हैं business carried by all any of them acting for all. इसका मतलब होता है बिजनेस या तो सब लोग चलाएं या तो कोई एक सबके लिए चलाए या फिर सब लोग मिलकर एक दूसरे के बिजनेस को चलाएं, ये होता है इसका मीनिंग। इसका कोई खास मीनिंग नहीं है। अब दोस्तों नो सेपरेट एग्जिस्टेंस, भैया ये क्या है, इस बात को समझना थोड़ा सा टेक्निकल है। क्या है दोस्तों ये सेपरेट एंटिटी, ये कंसेप्ट है जो कि आपको पता होगा। A partnership firm has a no separate existence from the, its member. It means that all agreement with the firm will be enforceable against each partner separately and jointly. ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। इसका मतलब ये होता है दोस्तों कि Partnership का जो बिजनेस होता है ना, उसके पास में सेपरेट लीगल एंटिटी का फीचर नहीं होता है। इसका मतलब जो पार्टनर होते हैं, जो उनका बिजनेस होता है, दोनों लोग एक ही हैं, ठीक है ना। अगर मान लो कोई गलती होती है तो सीधे पार्टनर के ऊपर केस होता है, ठीक है ना। बिजनेस कोई इनकी एग्जिस्टेंस होती है, उनकी कोई पहचान होती ही नहीं है। इनके पास में कंपनी वाला फीचर, सेपरेट एंटिटी का फीचर नहीं होता है। सेपरेट लीगल एंटिटी एक ऐसा फीचर होता है जहां पे बिजनेसमैन की अपनी खुद की पहचान होती है, बिजनेस की अपनी खुद की पहचान होती है। ये फीचर आपका कंपनी के पास में होता है। एग्जाम्पल मैंने कंपनी का दिया, ठीक है। कंपनी की अपनी खुद की पहचान होती है और बिजनेसमैन की अपनी खुद की होती है, बट Partnership के पास में सेपरेट एग्जिस्टेंस का जो फीचर होता है वो नहीं होता है, ठीक है ना। कोई दिक्कत आपको समझ में आ गया होगा दोस्तों। अब मैं आपको एक बात और बता देता हूं, अगर हम लोग बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें, किस पॉइंट ऑफ व्यू से, बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो भैया Partnership में ये फीचर नहीं होता है। लेकिन जब हमको अकाउंटिंग करनी होती है, हमको खाते बनाने होते हैं, तब अकाउंटिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से सेपरेट लीगल एंटिटी का फीचर होता है। बिजनेस अलग होता है, बिजनेसमैन अलग होता है, मतलब Partners अलग होते हैं, बिजनेस अलग होता है। बस खाते बनाने के लिए जब कभी अकाउंटिंग करनी होगी ना, तो पार्टनर को अलग देखेंगे और बिजनेस को अलग देखेंगे। लेकिन क्या बोलते हैं भैया, बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से दोनों लोग एक ही हैं, अलग-अलग नहीं होते हैं, ठीक है। आपको समझ में आ गया। अब दोस्तों अपना जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है rights of partner and duties of partner. बस इसके बाद अपना फर्स्ट यूनिट खत्म हो जाएगा। तो पार्टनर के क्या-क्या राइट्स होते हैं, अधिकार क्या-क्या होते हैं, तो चलो इसको भी देख लेते हैं भैया। तो पहला अधिकार होता है every partner has a right to share profit and losses with other partner in the agreed ratio. जिस रेशियो में भैया डिसाइड किया था उस रेशियो में पार्टनर आपस में प्रॉफिट शेयर को शेयर करेंगे, प्रॉफिट एंड लॉस को। Every partner has a right to take part in the conduct of business. Her partner के पास में अधिकार होता है कि वो बिजनेस के कंडक्ट में पार्टिसिपेट करेगा, जो भी बिजनेस होगा उसमें पार्टिसिपेट करेगा। Every partner has a right to consider in the matter of related with partnership business. Partnership business के किसी भी मैटर में कोई दूसरा पार्टनर आके कंसल्टेशन, बातचीत कर सकता है, कोई किसी को रोकेगा नहीं।
Every partner has a right to inspect and have a copy of books of account. कोई भी पार्टनर आके बिजनेस के खाते जो होते हैं उनकी फोटोकॉपी लेके जा सकता है, देख सकता है, कोई उसको रोक नहीं सकता, कोई दूसरा पार्टनर है, ठीक है। Every partner has a right to disallow the admission of new partner. मान लो दो पार्टनर हैं और ए और बी, बी चाहता है कि सी को लेके आ जाए, बट अगर ए ने मना कर दिया तो बी सी को लेके नहीं आ पाएगा, ठीक है। Every partner is the joint owner of the partnership property. किसी भी Partnership प्रॉपर्टी के जो ओनर होते हैं वो पार्टनर ज्वाइंट होते हैं, मिल के होते हैं, कोई एक पार्टनर किसी भी प्रॉपर्टी का ओनर नहीं होता, ठीक है। If a partner has given loan to firm, अगर मान लो पार्टनर ने बिजनेस को लोन दिया है, ठीक है, तो जो इंटरेस्ट डिसाइड किया गया होगा वो क्या बोलते हैं, पार्टनर को मिलेगा। अगर बाई चांस इंटरेस्ट डिसाइड नहीं किया गया तो भी पार्टनर को कम से कम 6% का इंटरेस्ट मिलेगा। मान लो पार्टनर है, उसने अपने ही बिजनेस को लोन दे दिया, ठीक है, लोन दे दिया, इंटरेस्ट डिसाइड किया होगा 10%, 12%, 15%, अगर नहीं डिसाइड, डिसाइड किया है तो उतने ही रेट से मिलेगा, नहीं किया है तो भी मिनिमम 6% से इंटरेस्ट पार्टनर को मिलेगा उस लोन के ऊपर। ये बात यहाँ लिखी गई है, ठीक है। If a partner has incurred expenses on make payment behalf of the firm, अगर पार्टनर ने अपने पास से कोई खर्चा किया है बिजनेस के लिए तो भैया वो खर्चा बाद में उसका बिजनेस उसको भरपाई कर देगा, मतलब बिजनेस वो पैसा उसको मिल जाएगा। Every partner has a right to retire from the firm after giving proper notice. कोई भी पार्टनर बिजनेस से रिटायर हो सकता है नोटिस देने के बाद में, बस एक नोटिस दे कि भैया हमको रिटायर होना है और रिटायर बिजनेस से हो सकता है, ठीक है, ओके। अब दोस्तों ड्यूटीज ऑफ पार्टनर, पार्टनर की क्या-क्या ड्यूटीज होती हैं, मतलब कि क्या-क्या काम उनको करने पड़ते हैं, तो यहाँ पे देखते हैं हम लोग। तो ड्यूटीज क्या-क्या दोस्तों, every partner should devote due time in the business, business में टाइम देगा भैया वो, ठीक है। Every partner should carry on the business of a firm diligently, ईमानदारी से श्रद्धा के साथ में पूरा बिजनेस में ध्यान देगा, ठीक है ना, अच्छे से। No partner should engage himself in the competitive business, कोई पार्टनर उसी टाइप का कोई दूसरा बिजनेस नहीं खोलेगा, ठीक है, ओके। मान लो दो पार्टनर थे, उन्होंने शूज का बिजनेस स्टार्ट किया, लेकिन ए और बी, ए ने क्या किया, किसी और के साथ में एक और बिजनेस खोल दिया, क्या बोलते हैं, सेम टू सेम कंपटीशन में, ऐसा नहीं होना चाहिए। No partner should engage himself in the competitive business, every partner should act within the authority, जो उस पार्टनर की जो अथॉरिटी है वो उसी में काम करे, ठीक है। It is the duty of a partner to indemnify the firm for its wilful negligence, भैया ये पार्टनर की ड्यूटी है कि अगर कोई गलती हो जाए तो उसके उसको इंडेमनीफाई किया जाए, मतलब if it is the duty of a partner to indemnify the firm for its willful negligence. Willful का मतलब अगर उसने मान लिया कि कोई गलती वलती अगर हो गई है तो उस बात की उसको जानबूझ के हो गई है तो सजा दिया जाए, जानबूझ के नहीं हुई है तो उसको माफ कर दिया जाए, ठीक है। It is the duty of each partner to use the property of a firm for the partnership firm, मतलब कि जो भी बिजनेस की प्रॉपर्टी है उसको Partnership बिजनेस के इस्तेमाल किया जाए, ठीक है ना, अपने पर्सनल कामों के इस्तेमाल ना किया जाए। ये ड्यूटीज होती हैं, ये काम होते हैं, ठीक है।
तो दोस्तों हम लोगों ने अपने फर्स्ट यूनिट को पढ़ा बहुत ही अच्छे से, ठीक है। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। ऐसे ही आपके जितने भी टॉपिक्स आपको यहाँ दिखाई दे है, ठीक है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, ये अपना फर्स्ट चैप्टर टॉपिक आज खत्म हुआ है, meaning of partnership, features, rights and duties. इसके Partnership डीड क्या होती है, उसके कंटेंट क्या होते हैं वो हम लोग देखेंगे। एंड दोस्तों क्वेश्चंस की भी प्रैक्टिस करेंगे, एक एक क्वेश्चन, कोई भी क्वेश्चन को नहीं छोड़ेंगे, ठीक है ना। तो नीचे आप लोग देख सकते हो, अगर आपको देखना चाहो तो आप लोग देख सकते हो, ठीक है। तो नीचे अगर हम लोग जाएं तो बहुत ही डिटेल के अंदर पूरा आपके class 12 के सिलेबस को कवर किया गया, बहुत ही धांसू तरीके से, ठीक है। तो दोस्तों ठीक है, मिलते हैं अपने नेक्स्ट पार्ट में। Thank you so much.